हेलो दोस्तों, SSC exams by exampur पर मैं ankit sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लेकर आए आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन, और इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं डाइस के most important questions. So now we are going to discuss the most important questions in dice. Dice ऐसे तो बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, 30-30 सेकंड 45 सेकंड में एक एक क्वेश्चन सॉल्व होता जाता है, बट कई यहां पर ग्रे एरियाज है जहां स्टूडेंट्स घबराते हैं। तो घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। हम शुरू करने वाले हैं ये टॉपिक और मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप लोग पूरे एनर्जी के साथ इसमें पार्टिसिपेट करेंगे एंड एंजॉय भी करेंगे। मेरे दोस्तों, ये है आज का थॉट ऑफ the day. पढ़िए क्या कहता है ये थॉट ऑफ the day. कहता है how you invest your time is more important than how you invest your money. आप समय के साथ और रुपया बना सकते हो और पैसा कमा सकते हो, मगर उसी कमाए गए रुपये से, उसी कमाए गए पैसे से क्या आप खुद के लिए और समय खरीद सकते हो? कभी नहीं। समय से ज्यादा कीमती कुछ भी नहीं है, ना पैसा ना कुछ भी और। और हमारे यहां तो गांव में कहावत है कि मनुष्य बलवान नहीं होत है, समय होत बलवान। तो जो समय की कद्र करेगा समय भी उसकी कद्र करेगा, और जो समय को बर्बाद करेगा, चुभने वाली बात है, जो समय को बर्बाद करेगा समय भी उसे बर्बाद करेगा। याद रखिए। तो समय का आदर करिए, सदुपयोग करिए और आगे बढ़िए। और इन्हीं शब्दों के साथ शुरू करते हैं आज का सेशन। ये रहा सबसे पहला प्रश्न आप सभी के सामने, शुरू करिए। एक ही पासे की तीन अलग-अलग स्थितियों को दिखाया गया है और उस प्रतीक का चयन करें जो गोल्डन दिखने वाले विप-, के विपरीत में हो। ठीक है, तो एक ही पासे की तीन स्थितियां दी गई हैं और आपको एक ऐसा, अ, कलर चुनना है जो गोल्डन के विपरीत होगा। तो देखो, इसको करने के कई तरीके होते हैं, उनमें से एक तरीका हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, मगर हाँ, पहले मैं आपको समय दूंगा, आप सॉल्व कर लीजिए, उसके बाद डिस्कस करेंगे। चलिए, समय समाप्त हुआ, समय समाप्त हुआ। अब यहां पर देखते हैं, तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमें बताना है गोल्डन के ऑपोजिट क्या होगा। तो आप सबसे पहले यहां देखो, ग्रीन पिंक ग्रे, तो ग्रीन पिंक ग्रे आप इन दोनों में देख लो, इन दोनों में इन दोनों में आप देखोगे तो केवल एक चेहरा सामान्य दिख रहा है, वो है ग्रीन। देखो ग्रीन, पिंक, ग्रे, केवल ग्रीन कॉमन है दोनों में, केवल ग्रीन कॉमन है। तो आप कॉमन वाले से स्टार्ट करो, आप कॉमन वाले से स्टार्ट करो। अब कॉमन वाले से स्टार्ट करने के बाद आपके पास दो रास्ते हैं, या तो आप दोनों में ही घड़ी की सुई की दिशा में चले जाओ या दोनों में ही घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में चले जाओ, कोई एक काम दोनों में करो। तब मैं घड़ी की सुई की दिशा में जा रहा हूं, ग्रीन के बाद ग्रे आएगा, ग्रे के बाद पिंक आएगा, तो ग्रीन के बाद ग्रे आएगा और ग्रे के बाद पिंक आएगा। यहां देखो ग्रीन के बाद, ग्रीन के बाद गोल्डन, गोल्डन के बाद पर्पल, ग्रीन के बाद गोल्डन और गोल्डन के बाद पर्पल। ऑलराइट एवरीबॉडी, तो ये आपको दिख गया। अब यहां पे करना क्या है, पिंक के ऑपोजिट पर्पल हो जाएगा, गोल्डन के ऑपोजिट ग्रे हो जाएगा और जो कलर बच गया वो ग्रीन के ऑपोजिट हो जाएगा। हमें इस पे दिमाग नहीं लगाना है, हमसे गोल्डन के ऑपोजिट ग्रे होगा तो गोल्डन का ऑपोजिट क्या होगा, ग्रे हो जाएगा। तो इसका आंसर, इसका उत्तर ऑप्शन नंबर डी ग्रे हो जाएगा। ठीक है, यही आंसर आ रहा था, गोल्डन का ऑपोजिट ग्रे। अब आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करो पूरे ध्यान से, पूरे कंसंट्रेशन के साथ आप सॉल्व करिए, कंसंट्रेट करिए, फोकस करिए। चलिए समय समाप्त हुआ। अब कहा जा रहा है, देखो ये एक ओपन फॉर्म ऑफ डाइस है, ओपन फॉर्म ऑफ डाइस यानी डाइस को कट करके खोला गया है और कहा जा रहा है कि कौन से पेयर्स ऑपोजिट फेसेस में होंगे, which of the following pair of letters will be on the opposite sides. तो ऑप्शन, ऑप्शन बाय ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है एल एन सी। देखो एल एन सी ना कॉमन वर्टेक्स शेयर करते हैं, कॉमन कॉर्नर पॉइंट। तो दो ऑपोजिट पेयर्स के बीच में कॉमन कॉर्नर पॉइंट नहीं हो सकता, दो ऑपोजिट फेसेस के बीच में कॉमन कॉर्नर पॉइंट नहीं हो सकता। तो बिकॉज एल और C common corner point share कर रहे हैं, ये ऑपोजिट नहीं हो सकते। अब देखो सी और डब्ल्यू, सी और डब्ल्यू में भी एक कॉमन कॉर्नर पॉइंट है, तो ये भी ऑपोजिट तो नहीं हो सकते। W and B, W and P में तो एकदम बगल बगल ही है, तो यह भी ऑपोजिट नहीं हो सकते। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, option number B, B and A, कि इनमें कोई भी कॉमन कॉर्नर पॉइंट नहीं है, ये बिल्कुल ऑपोजिट होंगे। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको सॉल्व करोगे। चलो इसको सॉल्व करो। अगला प्रश्न इसको सॉल्व करेंगे, ठीक उसी प्रकार का है, थोड़ा कंसंट्रेट करिए, बिना पेन एंड पेपर के आंसर दे दोगे क्विकली।
समय बस समाप्त ही होने वाला है, मैं चाहता हूं आप लोग इसको ध्यान से देखिए। सेम इसी प्रकार का प्रश्न है, कौन से वो दो हैं जो ऑपोजिट चेहरों पर होंगे? तो टी और जे को देखो, टी और जे तो ठीक है, डी एन के में क्या प्रॉब्लम है कि एकदम पड़ोसी अगल बगल हैं, तो ये कभी भी ऑपोजिट नहीं हो सकते। एच और टी में भी देखो ये बिल्कुल पड़ोसी हैं, कभी भी ऑपोजिट नहीं हो सकते, अगल बगल ही होंगे। के एंड एस भी एकदम पड़ोसी हैं, इनको फॉर्म करके फिर से क्यूब बनाओगे ये भी अगल बगल ही होंगे। तो इसका उत्तर है टी एंड जे। एक एक चेहरे के अंतराल पे चेहरे विपरीत होंगे। देखो इनके बीच कोई कॉमन कॉर्नर पॉइंट नहीं है, इसलिए ये ऑपोजिट होंगे। तो 45 सेकंड भी ज्यादा है इन क्वेश्चंस के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करिए, सोचिए, समझिए, उत्तर दीजिए। मैं गुजारिश करूंगा आप सभी से कि आप लोग सेशन को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, तो सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहें, ठीक है। ओके, टाइम इज अप। अब देखिए, अब कहा जा रहा है कि वन डॉट अगर बॉटम पर है, एक बिंदु अगर नीचे है तो टॉप पर क्या होगा? तो हमें वन का ऑपोजिट ढूंढना है, ठीक है। तो ढूंढने के कई सारे तरीके हैं, वन के ऑपोजिट अगर ढूंढना है तो, तो इसको एक तरीका मैं आपको बता देता हूं, ध्यान से देखिए। अगर आप इन दोनों में देखो तो क्या कॉमन है, वन टू सिक्स, केवल और केवल सिक्स दोनों में कॉमन है, one two six, six three five, दोनों में सिक्स कॉमन है। तो अगर दोनों में सिक्स कॉमन है तो आप क्या करोगे, दोनों में शुरुआत सिक्स से ही करो। अगर एक ही च-, एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं, अगर एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं और दोनों में एक ही चेहरा समान है छह, तो हम सारे विपरीत चेहरे निकाल सकते हैं। कैसे? सामान्य चेहरा दोनों में छह, उसी से शुरू करो और घड़ी की सुई की दिशा में जाओ, छह के बाद दो और दो के बाद एक, यहाँ पे छह के बाद पांच और पांच के बाद तीन। अब देखोगे तो एक के विपरीत तीन हो जाएगा, दो के विपरीत पांच हो जाएगा, और अब छह के विपरीत क्या हो सकता है, जो नंबर बचा था शायद, हाँ वो चार था, चार हो जाएगा, तो हो गया। बट हमें बताना है कि अगर वन डॉट बॉटम पे है तो टॉप पर क्या होगा, थ्री डॉट्स, थ्री डॉट्स, तो इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, थ्री डॉट्स। ठीक है, आई होप आपको चीजें बिल्कुल स्पष्ट समझ में आ रही हैं। आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करिए।
चलिए समय समाप्त हुआ। अब हमें बताना है कि which number will be at the top if two is at the bottom, यानी दो के ऑपोजिट बताना है। एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं। अब जब एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं और दोनों में कितने चेहरे कॉमन है, सिक्स फोर थ्री, केवल और केवल एक ही चेहरा कॉमन है, वो है थ्री। तो जब एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं और दोनों में केवल एक चेहरा कॉमन होता है तो हम सारे पेयर ऑफ ऑपोजिट फेस निकाल सकते हैं। स्टार्ट कॉमन वाले थ्री से ही करो और अब या तो घड़ी की सुई की दिशा में चल जाओ या उसके विपरीत दिशा में चल जाओ। तो तीन के बाद चार आएगा, चार के बाद छह, तीन के बाद चार, चार के बाद छह, तीन के बाद पांच, पांच के बाद दो, तीन के बाद पांच, पांच के बाद दो। अब देखो क्या हो रहा है, छह के विपरीत दो हो जाएगा, चार के विपरीत पांच हो जाएगा, तीन के विपरीत जो भी बचेगा वो हो जाएगा, एक ही होगा जनरली, ठीक है। एंड now अब कहा जा रहा है टू के ऑपोजिट क्या होगा, टू के ऑपोजिट छह, टू के ऑपोजिट छह, तो वही आंसर हो जाएगा। Answer is option number B, that is six. ठीक है, चीजें समझ में आ रही हैं, आगे बढ़ते हैं। इसको सॉल्व करो, हरी अप, इसको सॉल्व करो। The next question and I am very sure कि आप इसको एंजॉय करोगे। Solve this one, the sixth question, hurry up. एक ही घन की चार स्थितियां दी गई हैं, उनके आधार पर ज्ञात कीजिए कि घन में कौन सी संख्या चार के विपरीत पाई जाती है। यहां पर चार के विपरीत क्या होगा? देखो इसको करने के कई तरीके हैं, मैं आपको यहां पे दो तरीके बता सकता हूं, मगर मैं चाहता हूं पहले आप लोग खुद के दिमाग से इसको हल करने का प्रयास करिए। चलिए समय समाप्त हुआ। अब देखिए चार के विपरीत क्या होगा। अब देखो चार देखो है कहां, यहां नहीं है चार, यहां नहीं, यहां नहीं है, यहां है चार, चार है। अब चार के अलावा क्या है यहां पर, एक और छह, चार के अलावा क्या है, एक और छह। कहीं पर और एक और छह दिख रहा है, कहीं पर और एक और छह दिख रहा है, हाँ यहां दिख रहा है। तो आप इन दोनों में देखो, जब एक ही पासे की दो स्थितियां दी जाती हैं, जब एक ही पासे की दो स्थितियां दी जाती हैं और उनमें अब दो चेहरे अगर सामान्य हैं, एक छह एक छह एक छह एक छह, दो चेहरे सामान्य हैं, तो केवल जो असामान्य है तीन और चार वो विपरीत है, हम ये ज्ञात कर सकते हैं, केवल इतना ज्ञात कर सकते हैं। तो तीन और चार विपरीत हैं, तो चार के विपरीत क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। चार और तीन विपरीत हो जाएंगे, जो असामान्य है वो विपरीत हो जाएंगे, तो चार और तीन है। तो ये एक तरीका है। अब अगर इससे आपको नहीं करना है, अगर आपको इस तरीके से नहीं करना है, तो आप इन दोनों को देखो, इन दोनों को देखो, एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं और दोनों में कितने चेहरे समान हैं, केवल एक, तीन। तो हम सारे चेहरे विपरीत बता सकते हैं। शुरुआत केवल कॉमन वाले से करो, तीन से। अब दोनों में या तो घड़ी की सुई की दिशा में चले जाओ क्लॉकवाइज, या दोनों में एंटी क्लॉकवाइज, जो करना है दोनों में करो। तो तीन से शुरू करेंगे क्लॉकवाइज, छह के बाद पांच आएगा, और इसमें भी शुरू करेंगे क्लॉकवाइज तो तीन के बाद दो, दो के बाद एक आएगा। अब अगर आप यहां देखोगे तो पांच के विपरीत एक, छह के विपरीत दो और तीन के विपरीत चार ही होता है जनरली। अब अगर आप देखो तो यहां पर आपको फिर से वही चार के विपरीत क्या है, तीन, चार के विपरीत क्या है, तीन, और वही पूछा गया था। तो देखो मैंने आपको दो तरीके से करके बताया, दोनों से आंसर सेम ही रहेगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, हरी अप, कंसंट्रेट करिए, पूरे जान लगा दीजिए यहां पर, बिल्कुल क्वेश्चन होगा। चलिए समय समाप्त हुआ। तो what face will come opposite to face containing one, one के विपरीत क्या होगा? देखो दो तरीके हैं, फिर से दो तरीके बता रहा हूं। देखो एक यहां पर है, एक के अलावा छह और पांच है, कहीं और छह और पांच तो नहीं दिख रहा, मगर एक यहां है और एक के अलावा यहाँ पे छह और चार है, और छह और चार यहां भी दिख रहे हैं। तो जब एक ही पासे की दो स्थितियां दी जाती हैं और दोनों में दो दो चेहरे सामान्य हैं, तो जो कॉमन नहीं है एक और दो, ये विपरीत हो जाएंगे, एक और दो विपरीत हो जाएंगे। तो आपसे जो पूछा जा रहा है कि एक के विपरीत क्या होगा, दो होगा, ऑप्शन नंबर ए। अब दूसरा तरीका क्या है, अगर आप इस तरीके से नहीं करना चाहते तो आप इन दोनों में आप देख सकते हो, इन दोनों में आप देखोगे तो कॉमन क्या है, छह दो चार छह पांच एक, कॉमन इनमें केवल और केवल छह है, एक ही फेस कॉमन है। अब जब एक ही फेस कॉमन है तो उसी से स्टार्ट करो और दोनों में घड़ी की सुई की दिशा में चले जाओ या दोनों में घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में चले जाओ। अब आप जब दोनों में घड़ी की सुई के विपरीत दिशा में जाओगे तो छह के बाद, या दोनों में घड़ी की सुई की दिशा में जाओगे, मैं घड़ी की सुई की दिशा में जनरली जाता हूं, तो छह के बाद क्या आएगा, चार, चार के बाद दो, और यहाँ क्या आएगा, छह के बाद छह के बाद पांच, पांच के बाद एक। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो के विपरीत एक, चार के विपरीत पांच और छह के विपरीत तीन हो जाएगा। तो एक के विपरीत दो ही आ रहा है ना, अब पहले भी वही आ रहा था तो आंसर वही रहना है, आंसर में कोई बदलाव नहीं आपको दिखेगा, ठीक है। मगर अब इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं मेरे दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनिएगा। Exampur official app is the one stop solution for all the government job aspirants. और जब मैं ये कह रहा हूं तो इसके कुछ कारण हैं, कुछ हवा हवाई बात नहीं है। इसके मैं दस कारण दूंगा कि क्यों exampur ऑफिशियल ऐप आपके लिए एक आशीर्वाद की तरह है। मेरे दोस्तों, यहां पर हम आपको देते हैं live paid courses with test series, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर जब आप यूट्यूब में फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहे हो तो पेड बैच में क्यों हम पैसा लगाएं? इसके कई कारण हैं। पहला, यूट्यूब क्लासेस में जैसा कि आप देख रहे हो हम केवल क्वेश्चन सॉल्विंग करते हैं, तो जिनको कंसेप्ट आता है ठीक है, बट जिनको नहीं आता उनका क्या? पेड बैच में हम पहले थ्योरी, बेसिक्स, कंसेप्ट, फंडामेंटल्स, ये सब इत्यादि करके फिर हम क्वेश्चंस पर आते हैं। और क्वेश्चंस भी हर लेवल के करते हैं, इजी, मॉडरेट, डिफिकल्ट और previous paper, higher level question सब करते हैं। दूसरा, यूट्यूब क्लास में जो हम पढ़ाते हैं वो केवल दस से पंद्रह परसेंट है जितना हम पेड बैच में पढ़ाते हैं, दूसरा प्रमुख कारण। तीसरा, यूट्यूब क्लास में अंत में तो हम केवल एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए देते हैं, बट पेड बैच में तो complete set of questions homework के लिए देते हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में होता है विद डिटेल्ड सॉल्यूशन, तो प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है। चौथा, यूट्यूब क्लास में हम कोई डाउट नहीं सॉल्व कर पाते क्योंकि वो एक ओपन प्लेटफॉर्म है। पेड बैच में हम जूम सेशन के माध्यम से आप सबके डाउट सॉल्व करते हैं, एक एक के डाउट्स। और सबसे महत्वपूर्ण फीचर कि यूट्यूब में हम पढ़ाते तो हैं बट ये चेक नहीं कर पाते कि आप पढ़ रहे हो कि नहीं। पेड बैच में हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम है जिसमें हम एक फैकल्टी कम मेंटर आपको असाइन कर देते हैं और वो फैकल्टी जूम सेशन लेती है क्लास में और वो बताती है कि आपका आइडियल टाइम टेबल क्या होना चाहिए जो आपकी स्ट्रेंथ के हिसाब से हो, आप शेड्यूल कैसे बनाओ, what are the pros and cons, what are the dos and don'ts of various techniques. Okay, तो आपको सब फैकल्टी बताती है, आपकी हेल्प करती है, आपकी हर जगह मोटिवेट आपको करती है, गाइड करती है। फैकल्टी आपका प्रोग्रेस चेक करती है, आपका स्कोर्स देख के बताती है यहाँ कमी है, इसको ऐसे ऐसे सही कर सकते हैं, ऐसे ऐसे करो। तो faculty takes the charge of your overall growth, that's it. तो ये मेंटरशिप प्रोग्राम बहुत बड़ा यहाँ का फायदा है, यूएसपी है। सेकंड, फ्री में हम आपको क्या क्या देते हैं? फ्री में हम आपको देते हैं free subject wise and topic wise quizzes with report card. Free में हम आपको देते हैं free job alert, admit card and exam date information. हम आपको देते हैं all exam previous year PDF with solution. हम आपको देते हैं free all India scholarship test with report card. हम आपको देते हैं topic wise free live classes. हम आपको देते हैं free full length and sectional test with report card. हम आपको देते हैं free exam wise PDFs and practice set PDFs. हम आपको देते हैं daily, weekly and monthly current affairs. And then finally हम आपको देते हैं unlimited subject wise practice questions. यहां पे मैं दो चीजों को खासकर हाईलाइट करूंगा। नंबर वन, ये all exam previous year PDF with solution बहुत जरूरी है किसी भी विद्यार्थी के लिए, चाहे वो किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहा हो। दूसरा, हम आपको देते हैं unlimited subject wise practice questions, बहुत महत्वपूर्ण है, फ्री ऑफ कॉस्ट। ये सब चीजें आपके लिए मुफ्त हैं, बट इसमें हमारी टीम का खून पसीना लगा है, इसका एक्नॉलेज करिए, इसका उपयोग करिए। आगे बढ़ते हैं, चलिए और प्रश्न करते हैं, इसको सॉल्व करो। पैंतालीस पैंतालीस सेकंड पर्याप्त हैं इस प्रकार के प्रश्नों के लिए, बहुत हैं। छह के विपरीत क्या होगा, छह के विपरीत क्या होगा यह हमें चेक करना है, और ये बहुत सरल है। मैं यहां पर आपको फिर से दो तरीके बता सकता हूं, एक बार और बता दूंगा उसके बाद एक एक तरीके से बता करके आगे बढ़ेंगे। अब बिकॉज आपसे छह के विपरीत पूछा गया है तो छह के अलावा यहां तीन और दो है, मगर तीन दो कहीं और नहीं दिख रहा। छह के अलावा यहां पर दो और चार है, मगर दो और चार यहां दिख रहे हैं। अब जब दो चार दो चार दिख रहे हैं ना, तो सीधा छह और एक विपरीत हो जाएंगे, छह और एक विपरीत हो जाएंगे, तो इसलिए इसका उत्तर ऑप्शन नंबर बी होगा। ऐसे कर लो, ऐसे नहीं करना चाहते हो, किसी और तरीके से करना चाहते हो तो आप इधर देख लो, इन दोनों में देख लो, कॉमन क्या है दोनों में, छह। जो तो जब छह केवल एक चेहरा कॉमन है ना, तो स्टार्ट उसी कॉमन चेहरे से करो, स्टार्ट उसी कॉमन चेहरे से करो और घड़ी की सुई की दिशा में दोनों में चले जाओ, या दोनों में ही घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में चले जाओ। तो जब घड़ी की सुई की दिशा में जाओगे, छह के बाद दो आएगा, दो के बाद तीन आएगा, और यहां भी जब वही करने का प्रयास करोगे तो छह के बाद पांच आएगा, पांच के बाद चार आएगा। ठीक है, तो अब सीधा सीधा देखो, तीन के विपरीत चार, दो के विपरीत पांच, और अब छह के विपरीत क्या बचा था, एक ही बचा था, और वही आंसर है। छह के विपरीत क्या होगा, एक होगा, तो आंसर तो वही आना है। अब मैं सब में केवल एक एक तरीका बता करके आगे बढ़ना चाहूंगा। अब आप सॉल्व करिए। मैंने आपको दोनों मेथड जो सबसे ज्यादा यूज होते हैं इस टाइप के सवालों को हल करने के लिए, वो आपके साथ डिस्कस कर लिया है। Quickly everyone.
अब देखिए चार के विपरीत क्या होगा, चार के विपरीत। अब इन दोनों में अगर आप देखोगे दोनों में केवल एक चेहरा सामान्य है, वो है चार। तो दोनों में हम चार से शुरू करेंगे और जाएंगे घड़ी की सुई की दिशा में या घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में, जो करेंगे दोनों में करेंगे। चार के बाद एक, एक के बाद दो, चार के बाद एक, एक के बाद दो, चार के बाद पांच, पांच के बाद छह। अब अगर मैं देखूं तो दो के विपरीत छह होगा, एक के विपरीत पांच होगा, चार के विपरीत तीन होगा। तो चार के विपरीत क्या होगा, तीन होगा, और वही इसका सही उत्तर है option number B that is three. ठीक है, तो अब आप देख रहे हो कितना आसान प्रश्न आता है इसका, इसको सॉल्व करो। दसवां प्रश्न, चलिए समय लगभग समाप्त हुआ। अब कहा जा रहा है छह के विपरीत क्या होगा। बहुत सिंपल सा है भाई, छह के अलावा यहाँ तीन और दो हैं, मगर तीन और दो कहीं और नहीं दिख रहे। छह के अलावा यहाँ दो और चार हैं और दो और चार दिख रहे हैं, तो शायद यही है इसके जैसा मिलता जुलता हमने पहले भी किया था, दो चार दो चार, तो छह के विपरीत सीधा सीधा एक हो जाएगा और वही उत्तर है option number B that is one. और इसको इसके अलावा और भी मेथड से किया जा सकता था, बट अब मुझे लगता है आप लोग वो समझ चुके हो। इसको सॉल्व करिए। कौन सा स्टैंडर्ड डाइस नहीं है? देखो स्टैंडर्ड डाइस कौन सा डाइस होता है? स्टैंडर्ड डाइस एक ऐसा डाइस होता है जैसे आपके घर में लूडो का डाइस, जिसपे ऑपोजिट फेसेस पे जो अंक होते हैं उसका सम हमेशा सात होगा। ऑपोजिट फेसेस पे जो अंक होंगे उसका सम हमेशा सात होगा। तो स्टैंडर्ड डाइस एक ऐसा डाइस है जिसपे ऑपोजिट फेसेस पे जो नंबर्स है उसका सम हमेशा सात होगा। आपके घर में लूडो एक स्टैंडर्ड डाइस था। नॉन स्टैंडर्ड डाइस कौन सा डाइस होता है? जिसमें कोई जरूरी नहीं है। नॉन स्टैंडर्ड डाइस जिसको हम कहते हैं गैर मानक पासा। स्टैंडर्ड डाइस मतलब मानक पासा, स्टैंडर्ड डाइस मतलब मानक पासा जिसमें ऑपोजिट फेसेस का नंबर्स का सम हमेशा सेवन होगा। लूडो का dice example. Non standard dice मतलब गैर मानक पासा, इसमें कोई जरूरी नहीं है, इसमें कोई जरूरी नहीं है कि ऑपोजिट फेसेस पे जो अंक है उसका सम हमेशा सेवन हो। जरूरी नहीं है का मतलब सेवन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अब आपकी परीक्षा में आपको पता है, आपसे हमेशा पूछा जाता है डाइस के अंदर कि इसके विपरीत क्या है, उसके विपरीत क्या है। अब अगर स्टैंडर्ड डाइस से प्रश्न आने लगे तब तो क्या डायग्राम देने की आवश्यकता होगी? आपसे बोला जाएगा दो के विपरीत क्या है, आप बोल दोगे पांच, चार के विपरीत क्या है तीन, एक के विपरीत क्या है छह, आप तुरंत बोल दोगे। तो इसलिए स्टैंडर्ड डाइस से सवाल नहीं आते, आपकी परीक्षा में सवाल आते हैं नॉन स्टैंडर्ड डाइस से। जब तक कुछ ना कहा जाए तो वो नॉन स्टैंडर्ड डाइस ही होगा। केवल जब कह दे कि मानक पासा है तो स्टैंडर्ड डाइस लेना। कहा जा रहा है इनमें से कौन एक मानक पासा नहीं है।
Which of the following is not a standard dice. देखो सबसे पहले आप समझ लो, नॉट अ स्टैंडर्ड डाइस। देखो स्टैंडर्ड डाइस में एक और छह विपरीत होते हैं। जब एक और छह विपरीत होते हैं तो दोनों एक साथ कहीं भी दिखेंगे नहीं, दोनों एक साथ कहीं भी नहीं दिख रहे, ठीक है। दो और पांच भी विपरीत होते हैं स्टैंडर्ड डाइस में। अब जब दो और पांच विपरीत होते हैं तो दोनों एक साथ नहीं दिख सकते, दोनों एक साथ नहीं दिख सकते। इसी प्रकार तीन और चार भी विपरीत होते हैं ना, स्टैंडर्ड डाइस में तीन और चार विपरीत होते हैं तो वो भी कहीं नहीं दिख रहे एक साथ। मगर यहां पर ये ऑप्शन सी उसका उत्तर होगा, क्योंकि ऑप्शन सी एक मानक पासा नहीं है। क्योंकि अगर ये एक मानक पासा होता ना तो जो दो और पांच विपरीत हैं, दोनों विपरीत एक साथ कैसे दिखेंगे? दिख ही नहीं सकते ना, दो विपरीत चेहरे एक साथ नहीं दिख सकते, तो ये एक है ही नहीं मानक पासा, ठीक है। बाकी सब है, बाकी सब है। देखो एक और छह कहीं भी एक साथ नहीं है, दो और पांच कहीं भी एक साथ नहीं है, तीन और चार कहीं भी एक साथ नहीं दिख रहे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बारहवां प्रश्न सॉल्व करिए। निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति से प्राप्त की जा सकती है? देखो ये एक ओपन फॉर्म ऑफ डाइस है। ये क्या है? एक ओपन फॉर्म ऑफ डाइस है। और ओपन फॉर्म ऑफ डाइस की खासियत यह है कि faces at gap of one are opposite, एक एक चेहरे के अंतराल पे चेहरे ऑपोजिट होते हैं। उदाहरण के तौर पर डी से एक गैप पर ए है तो डी के विपरीत ए हो जाएगा। अब जब डी के विपरीत ए होगा तो दोनों एक साथ कहीं दिख ही नहीं सकते, दोनों एक साथ कहीं नहीं दिख रहे हैं। एफ के एक चेहरे के अंतराल पर बी है, अब जब एफ के एक चेहरे के अंतराल पर बी है तो दोनों एक साथ नहीं दिख सकते, और एफ और बी देखो एक साथ दिख रहे हैं, तो ये कैंसिल आउट हो गया। अब बच गए सी और ई, तो ये भी विपरीत होंगे। अब जब सी और ई विपरीत होंगे तो दोनों एक साथ नहीं दिख सकते। सही वाला वो होगा मेरे दोस्तों, सही वाला वो होगा जिनमें इन दोनों में से कोई एक हो जाए, इन दोनों में से भी कोई एक हो जाए और इन दोनों में से भी कोई एक हो जाए। तो एफ और बी में से यहाँ बी है, डी और ए में से ए है, सी और ई में से सी है। आई होप आपको चीजें समझ में आ रही हैं, यस और नो। ओके, आगे देखते हैं थर्टींथ क्वेश्चन, तेरहवां प्रश्न, सॉल्व करिए इसको।
चलिए देखिए अब यहाँ पर, यहाँ पर आपसे क्या कहा जा रहा है कि तीन के विपरीत क्या होगा। देखो अब तीन के अलावा यहाँ पर एक और दो है, तो यहाँ पर भी एक और दो है। तो आपको पता है जब एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई और उनमें दो चेहरे कॉमन है, तो जो कॉमन नहीं है तीन और पांच वो विपरीत हो जाएंगे। तो थ्री के विपरीत यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी पांच हो जाएगा। ये एक तरीका है। इसके अलावा भी तरीके हैं जो हमने पहले डिस्कस कर रखे हैं। ठीक है, क्या डिस्कस कर रखा है, आइए एक बार आपके लिए दोबारा उसको डिस्कस कर लेते हैं, आपके लिए दोबारा उसको डिस्कस कर लेते हैं। देखो ध्यान से, ठीक है, आपसे बोला जा रहा है कि भाई आखिर तीन के ऑपोजिट क्या होगा। तो तीन दो एक, तीन दो एक, अच्छा आप यहाँ पे देखो, इन दोनों में देखो चार, इनमें केवल और केवल एक चेहरा कॉमन है दैट इज फाइव, इनमें केवल एक ही और एक ही चेहरा कॉमन है दैट इज फाइव. तो आप केवल उसी से स्टार्ट करो और घड़ी की सुई की दिशा में जाओ। पांच के बाद चार, चार के बाद छह, पांच के बाद चार, चार के बाद छह, पांच के बाद एक और एक के बाद दो, पांच के बाद एक और एक के बाद दो। अब देखो छह के विपरीत दो, चार के विपरीत एक और पांच के विपरीत तीन। तो आप देखोगे तो तीन के विपरीत क्या है, पांच है ना, और वही आंसर यहां भी आ रहा था। तो इस तरह से करेंगे। अगला प्रश्न, इसको सॉल्व करो। Hurry up quickly everyone, quickly come on, hurry up everybody. चलिए समय समाप्त हुआ। फाइव के विपरीत क्या होगा, देखो टू फाइव थ्री। अब देखो यहां पर आप देखोगे टू थ्री कॉमन है, टू थ्री कॉमन है, तो एक ही चेहरे की दो, एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं, दोनों में दो तीन दो तीन कॉमन है, तो जो अनकॉमन है फाइव और सिक्स वो ऑपोजिट हो जाएंगे। तो पांच के विपरीत क्या होगा, option number D that is six. तो कितना सरल है। अब इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं मेरे दोस्तों, मैंने आपको अपने ऐप की खासियत विशेषताएं बता दी हैं, मगर आप उन सबका उपयोग तभी कर पाओगे जब आप हमारे ऐप को डाउनलोड करो, इसको इंस्टॉल करो। अभी हम आईओएस वर्जन पर अवेलेबल नहीं है, तो आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल फोन से आप गूगल प्ले स्टोर पे जाइए और वहां टाइप करिए exampur ऐप। जैसा आप exampur ऐप टाइप करोगे वहां टाइप कर देना, वहां वहां पे आपको ऐसा एक इंटरफेस आएगा, एक ऐसा इंटरफेस आएगा जहां पर आप इंस्टॉल पे क्लिक करोगे।
जैसे आप इंस्टॉल पे क्लिक करोगे, अगर आपका इंटरनेट ठीक है ना तो दो मिनट में वो हो जाएगा और उसके बाद आपको ओपन करने को कहा जाएगा। अब वहां पर बिकॉज आप फर्स्ट टाइम यूजर हो, बिकॉज आप एक न्यू यूजर हो, आपको अपने बेसिक जानकारी देनी पड़ेगी रजिस्टर करने के लिए, जिसमें आप अपना नाम, जन्मतिथि, email, password, phone number, state, city, और जैसे आप क्लिक करोगे I agree with terms and conditions and register पे क्लिक करते ही, रजिस्टर पे क्लिक करते ही आप रजिस्टर हो जाओगे और फिर आप सभी का फैसिलिटीज का आप लाभ उठा सकते हो। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करो। बहुत मजेदार प्रश्न है, बहुत मजेदार प्रश्न है, इसको सॉल्व करो क्विकली। ये एक स्टैंडर्ड डाइस है, क्या कहा जा रहा है? ये एक मानक पासा है, ये एक मानक पासा है, ठीक है। चलिए समय समाप्त हुआ। अब देखिए कहा जा रहा है कि नीचे एक मानक पासा दिया गया है, कौन सी संख्या प्रश्नवाचक चिन्ह का स्थान लेगी। अब एक बात बताओ, बिकॉज ये एक मानक पासा है, ये एक मानक पासा है, मानक पासा है तो तीन के विपरीत चार होता है, तो सिंस तीन के विपरीत चार होता है तो चार तो यहां बिल्कुल नहीं दिखेगा, तो अगर चार कहीं दिख रहा है तो उसको हटा दो। अच्छा, अब दो और पांच भी तो विपरीत होते हैं, दो और पांच भी तो विपरीत होते हैं, तो दो और पांच दोनों एक साथ यहां कैसे दिखेंगे? ये भी नहीं होगा। एक और छह भी तो विपरीत होते हैं, अब एक और छह विपरीत होते हैं तो एक और छह दोनों एक साथ यहां नहीं दिखेंगे। तो अब बचा क्या? बचा आपका ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि मानक पासा में इन दोनों में से कोई एक दिखेगा, इन दोनों में से कोई एक दिखेगा, एक और छह में से कोई एक, तो देखो एक दिख रहा है। दो और पांच में से भी कोई एक दिखेगा तो देखो दो दिख रहा है, और तीन और चार में से भी कोई एक दिखेगा तो देखो यहाँ पे आ, तीन दिख रहा है, है ना। तो इसलिए आई होप आपको तरीका समझ में आ रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सोलहवां प्रश्न आपके समक्ष ये रहा, सॉल्व करिए, उत्तर दीजिए।
चलिए समय समाप्त हुआ। अब कहा जा रहा है that if the face with one dot is at the bottom, मतलब वन डॉट के ऑपोजिट बताना है कि क्या होगा। पांच तीन चार, तो तीन दोनों में सामान्य है। देखो अब यहां पे एक मैं आपको चीज समझाना चाहूंगा, तीन पांच चार तीन छह दो, एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं, एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं और दोनों में केवल एक चेहरा सामान्य है, वो है तीन। तो हम सारे विपरीत चेहरे बता सकते हैं। मगर एक खास बात है, बिकॉज तीन एक ही स्थान पर है। जैसे जब आप एक पासा बनाते हो, जब एक आप एक पासा बनाते हो, ठीक है, इसको कहते हैं टॉप, इसको कहते हैं फ्रंट, इसको कहते हैं साइड, टॉप फ्रंट साइड। तो दोनों ही केसेस में यहां देखो फ्रंट में तीन है, फ्रंट में तीन है, यानी एक ही स्थान पर है, एक ही स्थान पर है। तो सबसे सिंपल हो जाएगा ऊपर वाले के ऑपोजिट ऊपर वाला, यानी पांच के विपरीत हो जाएगा छह। फिर साइड वाले के ऑपोजिट साइड वाला, साइड वाले के ऑपोजिट साइड वाले का मतलब चार के विपरीत हो जाएगा दो। और अब बचाओ, बताओ कि तीन के विपरीत क्या बचा था? तीन के विपरीत केवल और केवल एक बचा था। ऑलराइट एवरीबॉडी, तो अब कहा जा रहा है then the number of dots on the top, यानी एक के ऑपोजिट क्या दिख रहा है, एक के ऑपोजिट आपको तीन दिख रहा है, एक के ऑपोजिट आपको यहां पर क्या दिख रहा है, तीन दिख रहा है। तो यह आंसर हो जाएगा। ठीक है, है ना, बहुत सरल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। सत्रहवां प्रश्न, हरी अप क्विकली एवरीवन। चलिए अब बहुत ध्यान से यहां पर आप देखिए, तो अब कहा जा रहा है कि इसको हम जब फोल्ड करेंगे तो क्या मिलेगा। ठीक है, अब देखो एक बात बहुत ध्यान से देखना कि ऑपोजिट फेसेस मतलब कौन से होंगे, एक एक चेहरे के अंतराल पर चेहरे ऑपोजिट होते हैं। ये एक ओपन फॉर्म ऑफ डाइस है और ओपन डाइस में जैसे Monday Wednesday Friday alternating days हैं, Tuesday Thursday Saturday alternative days है, तो ये ऑपोजिट होते हैं। तो इसलिए डार्क सर्कल के ऑपोजिट होगा लाइट सर्कल, डार्क सर्कल के ऑपोजिट क्या हो जाएगा, डार्क सर्कल के ऑपोजिट क्या हो जाएगा, लाइट सर्कल।
स्क्वायर का अपोजिट क्या हो जाएगा? ट्रायंगल। और ये दोनों जो प्लेसेस हैं, ये व्हाइट वाले, ये दोनों व्हाइट वाले प्लेसेस हैं जो ये हैं, ये वाले और ये वाले भी अपोजिट हो जाएंगे, तो व्हाइट वाले भी चेहरे आपस में अपोजिट हो जाएंगे। अब जब व्हाइट वाले भी चेहरे आपस में अपोजिट हो जाएंगे, दोनों एक साथ नहीं दिख सकते, दोनों एक साथ नहीं दिख सकते। और खास बात देखो, स्क्वायर और ट्रायंगल भी एक साथ नहीं दिख सकता। इसका मतलब उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी डार्क सर्कल और लाइट सर्कल में से एनी वन, तो आप देखो डार्क सर्कल आ रहा है। स्क्वायर और ट्रायंगल में से एनी वन, तो देखो ट्रायंगल आ रहा है, और इन दोनों में से भी एनी वन, तो दोनों एक ही चीजें हैं, तो एक व्हाइट सरफेस भी आ रहा है। ऑलराइट एवरीवन, आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करो। Which of the following is not a standard dice? Hurry up. इस तरह के सवाल बहुत ही आसान है और देखो आप लोग लगातार क्वेश्चंस कर रहे हो, मुझे लगता है कि आप लोगों को अब सेशन लाइक एंड शेयर भी करना चाहिए। Quickly like and share this session guys, it's extremely important. अब देखो स्टैंडर्ड डाइस कौन सा नहीं है, which of the following is not a standard dice, कौन सा स्टैंडर्ड डाइस नहीं है, ठीक है। तो एक के विपरीत छह, तो दोनों एक साथ कहीं भी नहीं दिख रहे। दो के विपरीत पांच, तो दोनों एक साथ यहां दिख रहे हैं, ठीक है। तीन के विपरीत चार, तो दोनों तीन और चार कहीं भी एक साथ नहीं दिख रहे। तो यही वाला एक स्टैंडर्ड डाइस नहीं है, क्योंकि अगर ये स्टैंडर्ड डाइस होता ना तो दो और पांच जो कि विपरीत चेहरे होते हैं एक स्टैंडर्ड डाइस में, ये एक साथ नहीं दिख रहे होते, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करेंगे। अगर ये आपको देखने में दिक्कत हो रही है तो मैं इसको यहां लिख देता हूं, ठीक है। Z E U U E I, यहां पर Z U O, यहां पर O U A. Alright everybody, hurry up quickly everyone. अब देखो यहां पर क्या है कि आपको बताना था कि which of the following cubes can be created. अब देखो जब इसको आप फोल्ड करोगे तो Z के विपरीत E आएगा। अब because Z के विपरीत E आएगा तो दोनों एक साथ नहीं दिख सकते।
यू के विपरीत आई आएगा, बिकॉज यू के विपरीत आई आएगा, तो बिकॉज यू के विपरीत आई आएगा दोनों एक साथ नहीं दिख सकते। अब बचा ए और ओ, ये भी विपरीत हो जाएंगे, बचा ए और ओ ये भी विपरीत हो जाएंगे, तो ये दोनों भी एक साथ नहीं दिख सकते। तो मैंने कहा तो सही वाला वो होगा जिनमें इन दोनों में से कोई वन, तो जेड एंड ई में से जेड आ रहा है, यू और आई में से एन ई वन तो यू आ रहा है, ए एंड ओ में से एन ई वन तो ओ आ रहा है। बात समझ में आ रही है? Answer is option number B, जैसे कि आप देख सकते हो। आगे देखो बीसवां प्रश्न, बीसवां प्रश्न दोस्तों, क्विकली गाइस सेशन को लाइक एंड शेयर करें, ये हमारे लिए एक मोटिवेशन की तरह है दोस्तों, कृपया इसका ध्यान रखें। अब यहां पे कहा जा रहा है कि how many dots will come opposite to the surface having two dots. Two dots के अपोजिट क्या होगा, दो डॉट के अपोजिट क्या होगा ये पूछा जा रहा है। तो दो डॉट का अपोजिट क्या होगा, दो के अलावा यहाँ पांच और तीन है, तो पांच और तीन कहीं और एक साथ दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा। दो के अलावा यहाँ एक और तीन है, तो एक और तीन कहीं दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आपको टू डॉट्स का अपोजिट बताना है ना, तो आप एक काम करो, आप इन्हीं दोनों में देख लो, आप इन्हीं दोनों में देखो कॉमन क्या है, दो पांच तीन, तो पांच और पांच ही कॉमन है ना। अब ध्यान से देखो, एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं, एक ही पासे की दो स्थितियां दी गई हैं, दोनों में केवल एक चेहरा सामान्य है पांच, और वो भी एक ही जगह पर है, एक ही जगह पर है साइड में, तो टॉप के अपोजिट टॉप हो जाएगा, यानी टू डॉट्स के अपोजिट सिक्स डॉट, इसके अपोजिट थ्री के अपोजिट फोर हो जाएगा, और अब फाइव के अपोजिट क्या बचा था, क्या बचा था फाइव के अपोजिट, केवल और केवल वन। तो टू डॉट्स का अपोजिट क्या होगा, टू डॉट्स का अपोजिट हो जाएगा सिक्स डॉट्स, तो इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा option number D, that is six. ठीक है, अब इसी को अगर कोई कहता नहीं हमें किसी और तरीके से करना है तो वो भी कर सकता है, इट्स मोर देन वेलकम। टू वन और थ्री दोनों में क्या कॉमन है, केवल और केवल वन कॉमन है, और वो भी एक ही जगह, वो भी एक ही जगह कॉमन है, तो टू के अपोजिट सिक्स होगा, देखो पहले भी वही था, थ्री के अपोजिट फोर होगा, देखो पहले भी वही था, और अब वन के अपोजिट क्या हो सकता है, फाइव, तो पहले भी वही था। तो आंसर तो घुमा फिरा के एक ही आना है और कुछ और नहीं आना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, the twenty first question, hurry up quickly everyone.
कंसंट्रेट करिए, अपोजिट टू एन बताना है, ठीक है। So three positions of a cube are shown, opposite to N आपको बताना है कि क्या होगा अपोजिट टू एन। अब देखो आप इन दोनों में देखो, जब आप इन दोनों में देखोगे तो इन दोनों में देखोगे तो एन पी क्यू दोनों में केवल एक ही चेहरा कॉमन है, वो है एन। दोनों में केवल एक ही चेहरा कॉमन है, वो है एन। तो आप एन से ही शुरू करो। अब जब आप एन से शुरू करोगे ना तो अब आपके पास एक छूट है, आप दोनों में स्टार्ट तो कॉमन एलिमेंट से करना है, यहाँ कोई छूट नहीं है। अब आप घड़ी की सुई की दिशा में चले जाओ या दोनों में उसके विपरीत दिशा में चले जाओ। अब देखो एन के बाद यहाँ आएगा पी, पी के बाद यहाँ आएगा क्यू, एन के बाद पी, पी के बाद क्यू, और यहाँ पे देखोगे एन के बाद आएगा एस, एस के बाद जेड, एन के बाद एस, एस के बाद जेड। तो देखो क्यू के विपरीत जेड, पी के विपरीत एस, और अब एन के विपरीत क्या होगा, अब एन के विपरीत क्या होगा, देखो बच क्या रहा है, आर ही बच रहा है ना, आर ही बच रहा है। तो इसीलिए तो opposite to N will be R, opposite to N will be R, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। मगर अब मेरे दोस्तों ये वो रहा वो समय जिसका बेसब्री से मुझे इंतजार था। एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना आप सभी के लिए मेरे दोस्तों, दिवाली का अभी भी जो एंजॉयमेंट है, जो माहौल है, पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है, तो इसीलिए हम भी इसको कंटिन्यू करना चाहेंगे। इस दिवाली सिलेक्शन के साथ दीजिए अपने परिवार को खुशियों की सौगात। अभी एनरोल करें एग्जामपुर के कोर्सेज में और पाएँ 75% का डिस्काउंट। यूज करिए कोड दिवाली 75। जैसे आप यूज करेंगे कोड दिवाली 75, आपको दिवाली 75 यूज करते ही एग्जामपुर के हर एक कोर्सेज में, जैसे हमारा ज्ञान बैच है उसमें भी अगर आप यूज करोगे दिवाली 75, आपको मिलेगा फ्लैट 75% का डिस्काउंट। और हां याद रहे, ये दिवाली धमाका ऑफर है दोस्तों, तो इसका जो जो लिमिट है, कब तक इसको आप यूज कर सकते हो, 27 अक्टूबर तक ही इसको यूज कर सकते हो, 27 अक्टूबर। तो ये ऑफर केवल और केवल कब तक है, 27 अक्टूबर तक है। ऑलराइट, 27 अक्टूबर रात 12 बजे तक। तो ध्यान रहे मेरे दोस्तों, इस दिवाली सिलेक्शन से दीजिए अपने परिवार को खुशियों की सौगात। अभी एनरोल करें एग्जामपुर कोर्सेज पर और पाएँ 75% का डिस्काउंट। यूज कोड दिवाली 75। और इस दिवाली धमाका ऑफर की जो समय सीमा है वो 27 अक्टूबर, केवल 27 अक्टूबर तक ही उपलब्ध है, इसका ध्यान रखिए। और इसके साथ ही हम आज का सेशन यहां पर समाप्त करेंगे। केवल एक क्वेश्चन आपको यहां पर मैं होमवर्क दे देता हूं, ये आप लोगों का होमवर्क है, इसको आप लोग सॉल्व करोगे और इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताओगे। ओके, इसका उत्तर आप लोग कहां लिख के बताओगे, कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो बिल्कुल इस पे आंसर करिएगा।
मिलते हैं अगली क्लास में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।